वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मंगलवार को बजट पेश किया। मिडिल क्लास लोगों को इस बजट से महँगाई, टैक्स से छूट और बेरोजगारी को लेकर बड़े ऐलान की उम्मीद थी। लेकिन महँगाई और टैक्स पर छूट को लेकर कोई बड़ा ऐलान नहीं हुआ। देश में रोज़गार को लेकर वित्त मंत्री ने ये ज़रूर कहा कि हमारे पास 60 लाख अतिरिक्त नौकरियाँ देने की क्षमता है। सौ साल के लिए ढांचागत सुविधा बढ़ाएँगे। इसके अलावा डिजिटल करेंसी शुरू करने का ऐलान हुआ है। वर्चुअल करेंसी पर सरकार ने 30 प्रतिशत टैक्स लगाने की घोषणा की है। इसके अलावा सरकार इस साल 5G सेवा शुरू करेगी, गांव-गांव में कनेक्टिविटी को और बढ़ावा दिया जाएगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में आम बजट पेश किया है। बजट भाषण के दौरान भारतीय शेयर बाज़ार में रौनक देखने को मिली है। बजट भाषण के दौरान बैंकिंग स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी रही। बजट भाषण के बाद सेंसेक्स करीब 750 अंक बढ़कर अट्ठावन हज़ार सात सौ अस्सी अंक के पार कारोबार कर रहा था। हालाँकि, कुछ देर बाद ही बाज़ार में बिकवाली भी देखने को मिली। दोपहर एक बजे के बाद सेंसेक्स ने शुरुआती बढ़त गंवा दी। सेना में करियर बनाने के इच्छुक बच्चों के लिए Delhi में Armed Forces Preparatory स्कूल स्थापित करने जा रहा है। शैक्षणिक सत्र 2022-23 में स्कूल को लॉन्च किया जा सकता है। नौवीं से लेकर बारहवीं कक्षा के छात्र इस स्कूल में दाखिला लेकर सेना में भर्ती होने की तैयारी कर सकेंगे। अमेरिकी सांसद Scott Perry ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को चिट्ठी लिखकर पाकिस्तान के अगले राजदूत के तौर पर Masood Khan को खारिज करने की अपील है। Masood Khan की नियुक्ति पर उन्होंने गंभीर चिंता जताई है। उन्होंने मसूद को आतंकवाद के साथ सहानुभूति रखने वाला बताया है। अब इस बेइज्जती के बाद पाकिस्तान भारत को इस मामले में घसीटने की कोशिश कर रहा है। Mouni रॉय की wedding ceremonies के बाद अब उनकी शादी के बाद की रस्में सोशल मीडिया पर viral हो रही हैं। गृह प्रवेश पर उनको ऐसे welcome किया कि वह रो पड़ी। वहीं उनकी अंगूठी खोजने वाली रस्म का वीडियो भी viral है। Mouni रॉय ने 27 जनवरी को सूरज नाम्बियार से शादी की है। उन्होंने अपनी शादी की रस्मों की खूबसूरत तस्वीरें शेयर की हैं। अब कुछ अनदेखे फुटेज उनके फैन पेजेस पर viral हो रहे हैं। बजट के ऐलान के बाद ही प्रतिक्रियाओं का दौर शुरू हो गया है। कांग्रेस की तरफ़ से इस पर प्रतिक्रिया आई है। दरअसल, बजट को लेकर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने tweet कर हमला बोला है। उन्होंने लिखा कि यह मोदी सरकार का ज़ीरो बजट है, जिसमें वेतनभोगी वर्ग, मध्यम वर्ग, गरीब वंचित, युवा, किसान और एमएसएमई के लिए कुछ नहीं है। उधर बजट को लेकर शशि थरूर ने कहा कि यह तो गीले पटाखे जैसा था। इसमें कुछ भी नहीं था। मनरेगा, डिफेंस जैसी चीज़ों के बारे में कुछ नहीं बताया गया।
रक्षा मंत्रालय एक नई पहल के तहत ऑनलाइन मेडिकल कंसल्टेशन प्लेटफॉर्म के माध्यम से Delhi में स्वास्थ्य सेवाएँ लेने वाले रिटायर्ड सैनिकों और सेवारत सैन्य कर्मियों के लिए मंगलवार को दवाओं की home delivery शुरू करेगा। मंत्रालय ने कहा कि services e health assistance and teleconsultation योजना के तहत दवाओं की home delivery Delhi छावनी के बेस अस्पताल से शुरू की जाएगी और इस योजना को भविष्य में अधिक से अधिक केंद्रों तक बढ़ाया जाएगा। Mumbai Police ने Vikas Fatak उर्फ़ हिंदुस्तानी भाव के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए गिरफ़्तार कर लिया है। दरअसल, हिंदुस्तानी भाव पर सोमवार के दिन राज्य के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ के घर के पास हुए छात्रों के प्रदर्शन में संलिप्त होने का आरोप है। हिंदुस्तानी भाव पर आरोप है कि उसने छात्रों को भड़काया और छात्रों के प्रदर्शन के पीछे हिंदुस्तानी भाव का भी हाथ है। भाव पर दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की ऑफलाइन परीक्षाएँ रद्द करने की मांग को लेकर छात्रों से प्रदर्शन करने की अपील करने का आरोप है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज देश का आम बजट पेश किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि ये बजट सौ साल की भयंकर आपदा के बीच विकास का नया विश्वास लेकर आया है। ये बजट अर्थव्यवस्था को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा। उन्होंने कहा कि ये बजट अधिक बुनियादी ढांचा, अधिक निवेश, अधिक विकास और और अधिक नौकरियों की नई संभावनाओं से भरा हुआ है। इससे ग्रीन जॉब्स का भी क्षेत्र और खुलेगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वर्ष 2022-23 के लिए रक्षा क्षेत्र को कुल 5.25 लाख करोड़ रुपए का आवंटन किया है। ये पिछले वर्ष के मुकाबले करीब 10 फ़ीसद अधिक है। इस बार सरकार का ज़ोर मेक इन इंडिया पर अधिक है। मौजूदा रक्षा बजट की तुलना यदि पूर्व के कुछ वर्षों से करें तो हर बार की तरह इस बार भी इस क्षेत्र में बजट अधिक आया है। वर्ष 2017-18 का रक्षा बजट 2.74 करोड़ रुपए था। वहीं 2019-20 में रक्षा बजट के लिए 3.05 लाख करोड़ रुपए आवंटित करने का प्रस्ताव रखा गया था।